नमस्कार, मैं अदिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the nagari मीडिया। प्रधानमंत्री narendramodi ने रविवार को मंत्रिपरिषद की बैठक की अध्यक्षता की, जिसमें विकसित भारत 2047 के लिए दृष्टिकोण पत्र को और अगले पाँच वर्ष के लिए डिटेल वर्क योजना पर मंथन किया गया। सरकार ने सूत्रों में बताया है कि बैठक में 2024 में नई सरकार के गठन के बाद तुरंत उठाए जाने वाले कदम के लिए 100 दिवसीय एजेंडे के शीघ्र इंप्लीमेंटेशन पर भी चर्चा की गई। उन्होंने कहा कि विकसित भारत के लिए रोड मैप दो साल से अधिक की गहन तैयारी का परिणाम है। सूत्रों ने कहा है कि इसमें सभी मंत्रालय और राज्य सरकारों और शिक्षाविदों और इंडस्ट्रियल संगठनों और नागरिक समाज इंस्टीट्यूशंस और वैज्ञानिक संगठनों के साथ व्यापक काउंसलिंग और युवाओं के सुझाव की सहमति करते हुए सरकार का ओवरऑल दृष्टिकोण शामिल है। इस संबंध में एक अधिकारी ने कहा कि विभिन्न स्तरों पर 2700 से अधिक बैठक और कार्यशैली और सेमिनार आयोजित किए गए। 20 लाख से अधिक युवाओं से सुझाव प्राप्त हुए। सूत्रों ने कहा है कि विकसित भारत के लिए रोड मैप में स्पष्ट रूप से व्यक्तिगत किया गया है कि राष्ट्रीय दृष्टि, आकांक्षाएँ, लक्ष्य और कार्य के साथ एक व्यापक आउटलाइन है। उन्होंने कहा कि इसके लक्ष्य में अधिक विकसित, सत विकसित लक्ष्य, जीवन को आसान बनाना, व्यापार करने में आसानी, बुनियादी ढांचे और सामाजिक कल्याण जैसे क्षेत्र शामिल हैं। बैठक में कई मंत्रालयों ने अपने विचार भी व्यक्त किए। ये बैठक लोकसभा चुनाव की तारीखों की इलेक्शन आयोग की ओर से घोषणा किए जाने से पहले इस तरह की संबद्ध आखिरी बैठक है। लोकसभा चुनाव की तैयारियों के बीच BJP ने शनिवार 2 मार्च को पहली लिस्ट जारी की। इस लिस्ट में 28 महिलाएँ और 47 युवा उम्मीदवारों को टिकट दिया गया है। वहीं BJP की लिस्ट में अभी भी 35 केंद्र मंत्रालय और राज्य मंत्रालयों के नाम भी शामिल हैं। इसके साथ ही पीएम मोदी ने कहा कि जब हम सतहत्तरवां स्वतंत्र दिवस मनाएँगे, 2047 में देश आजादी के साथ 100 साल मनाएगा, तो उस समय तिरंगा एक विकसित भारत का झंडा होना चाहिए। हमें रुकना नहीं चाहिए। उसके लिए सूचिता, पारदर्शिता और निष्पक्षता पहली जरूरत है। हमें इसे मजबूती से खाद पानी देना चाहिए। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि 2047 में जब देश आजादी के 100 साल जश्न मनाएगा तो मेरा देश विकसित भारत बनेगा और मैं देश का समर्थन करते आधार पर कह रहा हूं। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी न्यूज अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the nagari मीडिया के साथ। धन्यवाद।